नमस्कार, मैं हूं मनविंदर। MBNNetwork पे आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आपने देखा कि इन दिनों Aam Adami party के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले नेता हैं ना, कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं, उनकी आवाज़ भी सुनाई नहीं दे रही है और उनके ट्विटर हैंडल बिल्कुल सूने पड़े हैं। दिल्ली के अंदर कुर्सी की लड़ाई अब तेज हो चुकी है और दोस्तों ये सब जानना बहुत ही दिलचस्प है क्योंकि पार्टी में इस समय कोल्ड वॉर चल रही है। आगे बढ़ने से पहले मेरा वही आग्रह है, वही निवेदन है, चैनल को subscribe कर लीजिए, कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक ज़रूर कीजिए, comment भी कीजिए और सभी राष्ट्रवादी नेशनलिस्ट चैनल के प्रति अपना स्नेह बनाए रखें। तो इन दिनों आप देख रहे हैं मनीष सिसोदिया, उनका बॉडी लैंग्वेज, उनका पोस्चर, उनका सुर सब कुछ बदला हुआ है। अजीब अजीब से इंटरव्यू दे रहे हैं। अच्छा, आपको याद होगा arvind kejriwal के जेल जाने के बाद पार्टी ने लोकसभा चुनाव में सुनीता को, सुनीता केजरीवाल को अपना स्टार प्रचारक बनाया था और अब उन्हें हरियाणा में भी यही भूमिका दी गई है। हरियाणा में 1 अक्टूबर को चुनाव होने हैं, लेकिन मनीष सिसोदिया क्या कह रहे हैं? मनीष सिसोदिया कह रहे हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal की पत्नी सुनीता ने जेल में बंद अपने पति के संघर्ष के जज्बे को लोगों तक पहुंचाने का काम किया है और उन्होंने संकेत दिया कि पार्टी प्रमुख के तिहाड़ जेल से बाहर आने के बाद सुनीता केजरीवाल की राजनीतिक भूमिका समाप्त हो जाएगी। इसका क्या अर्थ हुआ? I mean Sisodia क्या कहना चाह रहे हैं? सुनीता का पार्टी में कोई स्टेटस नहीं है या कि फिर वो उनका कोई वजूद नहीं रहेगा बाद में? वो ये बताना चाह रहे हैं कि सुनीता केजरीवाल केवल और केवल अपने पति को रिप्रेजेंट कर रही हैं, इसके अलावा उनका कोई वजूद नहीं है पार्टी में। अच्छा, सिसोदिया के साथ कुछ लोग जुड़ रहे हैं तो कुछ टूट रहे हैं। जुड़ने वाले विधायकों की बॉन्डिंग सड़कों पर देखी जा सकती है। अब arvind kejriwal तिहाड़ जेल के अंदर बहुत परेशान है। वो जेल में अपना बीपी बढ़ा रहे हैं, शुगर डाउन कर रहे हैं, I mean बहुत अपसेट है। ये सब खबरें उन तक जा रही हैं। केजरीवाल ने मनीष सिसोदिया की 14 अगस्त की पद यात्रा को पोस्टपोन तो करवा दिया है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यही थी कि मनीष सिसोदिया की अहमियत पार्टी में बढ़ जाती अगर उन्हें इस पदयात्रा में इस यात्रा के ज़रिए अगर वो लोगों के बीच में जाते तो। अब आप समझिए, मनीष तो मतलब इस तरीके से बैक टू बैक मीटिंग्स कर रहे हैं कि मतलब हर दिन हर उस पॉइंट पे जाकर के मीटिंग कर रहे हैं जहाँ पर उनकी वाहवाही हो। केजरीवाल जेल में परेशान है। उन्होंने अब ये कहलवाया है, ये मैसेज करवाया है कि अगली मीटिंग शीश महल में होगी। अब वो मीटिंग शीश महल में हुई, लेकिन जो उस मीटिंग में मौजूद थे उनका ये कहना है कि सुनीता के प्रति मनीष सिसोदिया का लहजा सामान्य नहीं था, उनका लहजा कुछ बदला हुआ था। एक और बात समझने की है कि सौरभ भारद्वाज, आतिशी मार्लेना, Sanjay Singh, आपको याद होगा आपसे करीब पंद्रह दिन पहले तक इन लोगों के हर दिन कोई ना कोई स्टेटमेंट आते रहते थे। दस बजे इनके ट्विटर हैंडल पे कोई ना कोई वीडियो अपलोड हो जाती थी लाइव की। लेकिन अब ना तो सौरभ भारद्वाज, आतिशी मार्लेना, ये सब ऐसा लग रहा है जैसे कि एकदम साइलेंट हो गए हैं, साइलेंट मोड पे चले गए हैं। और इनके साइलेंट मोड पे जाने का कारण क्या है? मनीष सिसोदिया। मनीष सिसोदिया के आने के बाद इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस बंद हो गई हैं, इनके ट्विटर हैंडल खाली पड़े हैं, सूने पड़े हैं। और मनीष सिसोदिया अपनी आउटरीच बढ़ाने के लिए उन इलाकों में निकल रहे हैं जहां उनके विधायक, वहां के विधायक उन्हें डिसओबे कर रहे थे, यानी कि उनके नियंत्रण में नहीं थे। अब आप ये समझ लीजिए कि ये जो डिसओबे कर रहे हैं विधायक, ये खबर आ रही है कि ऐसे विधायकों की संख्या लगभग 18 के करीब है और इन इलाकों में लगातार मनीष सिसोदिया जा रहे हैं, मीटिंग्स कर रहे हैं, लेकिन ये विधायक वहाँ नहीं होते हैं। मनीष सिसोदिया अपना रुतबा बढ़ाने में लगे हुए हैं, पार्टी में वो नंबर दो पे हैं, लेकिन अब आप देखिए ना, उनके मन में इस बात का भी बड़ा रोष है कि arvind kejriwal ने खुद तो इस्तीफा नहीं दिया है, लेकिन उनसे इस्तीफा ले लिया था। अगर इस्तीफा ना लिया होता तो मनीष सिसोदिया इस समय डेप्यूटी सीएम होते। अब सारी खुंदक वो निकाल रहे हैं इस बात की, मनीष बाहर और केजरीवाल अंदर। ये एक ऐसा सच है और इसके पीछे कौन है, ये सब किया धरा किसका है? अभिषेक मनु सिंघवी का। और सिंघवी ने ये काम किसके कहने पे किया है? सिंघवी ने ये काम किया है rahul gandhi के इशारे पे। और rahul gandhi ने क्यों ये काम करवाया है, क्यों सिंघवी ने उनका कहना माना है? क्योंकि rahul gandhi उनको राज्यसभा भेजने के बंदोबस्त कर रहे हैं। तेलंगाना के जरिए उनको राज्यसभा में भेजा जाएगा। तो अब केजरीवाल के बुरे हाल होने वाले हैं, यानी कि उनकी आ, कहना चाहिए कि उनके लिए सब तरफ से बुरी खबरें आ रही हैं। पार्टी में अनरेस्ट, पार्टी में लोग एकजुट नहीं हैं, सुनीता केजरीवाल को कोई एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। एंड जो नंबर दो पे थे दिल्ली सरकार में manishsisodia, वो अब नंबर वन पर आने के लिए अपनी सारी कोशिशें कर रहे हैं। तो ये बात ये बात कैसे गवारा होगी arvind kejriwal को? और अब अब आप देखिए कि सब तरफ से बुरी खबरें आ रही हैं। शराब घोटाले में जेल में बंद दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal, cbi से जुड़े मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट से कोई राहत नहीं प्राप्त कर पाते हैं। कोर्ट ने arvind kejriwal की न्यायिक हिरासत 27 अगस्त तक के लिए एक्सटेंड कर दी है। arvind kejriwal को राउज एवेन्यू कोर्ट में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश किया गया था। तो arvind kejriwal सब तरफ से एक के बाद एक बुरी खबरों को फेस कर रहे हैं। और Aam Adami party में you know जो बड़े नेता हैं, जो जिनके चेहरे आपको नजर आते रहते हैं, जिनके चेहरे आपको लोकसभा में भी बहुत नजर आए, सांसद Sanjay Singh, वो बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गए हैं। उनकी मुसीबतें शायद से अभी उतनी नहीं समझी जा रही हैं, लेकिन उनकी बहुत सारी मुसीबतें बढ़ने वाली हैं। वो भी जेल जाने की तैयारी में दिखाई दे रहे हैं। आज से करीब 23 साल पहले, यानी कि 2001 में सुल्तानपुर में बिजली, पानी जैसी जन सामान्य समस्याओं को लेकर के पुतला फूकने, ऐसी घटनाओं को लेकर के उन्होंने हाईवे को जाम किया था। इस मामले में सुल्तानपुर कोतवाली में तैनात दरोगा ने Sanjay Singh समेत 6 लोगों को उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया था। उसी मामले की सुनवाई चल रही है, 23 साल पुराने मामले को लेकर के। यूपी में सुल्तानपुर की एक अदालत ने Sanjay Singh को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश करने का आदेश जारी कर दिया है, यानी कि वो गिरफ्तार करके लाए जाएंगे। तो ये तो बड़ी बेइज्जती वाली बात हो जाएगी ना। इससे बुरी खबर और क्या हो सकती है Sanjay Singh के लिए।
अदालत ने इससे पहले Aam Adami party के नेता के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। वारंट जारी होने के बावजूद Sanjay Singh कोर्ट में नहीं पेश होते हैं और अदालत ने अब Sanjay Singh को गिरफ्तार करके जेल में पेश करने का आदेश जारी कर दिया है। अदालत ने पुलिस को आदेश किया है कि वो Sanjay Singh को गिरफ्तार करके 28 अगस्त को कोर्ट के सामने पेश करें, हर हालत में, हर कीमत पर। और कोर्ट ने 13 अगस्त को Sanjay Singh को और सपा नेता अनूप सांडा और चार अन्य के खिलाफ गैर जमानती वारंट इसलिए जारी किए थे कि वो मंगलवार को हाजिर हों। मंगलवार को सुनवाई थी, लेकिन इनमें से कोई भी हाजिर नहीं हुआ। अब कोर्ट को गुस्सा आ गया, जो जज बैठे हुए थे, उन्होंने कहा कि उनको अरेस्ट करके 28 अगस्त तक लेके आइए। तो आप ये समझ के चलिए कि 28 अगस्त को Sanjay Singh की गिरफ्तारी भी हो सकती है। तो ये Sanjay Singh के लिए ही नहीं, Aam Adami party के लिए भी बहुत बुरी खबर है। प्लस जो मैं बात कर रही थी कि आजकल Aam Adami party में जो अनरेस्ट चल रहा है, इसके लिए मैंने कल भी एक वीडियो बनाया था, आप लोगों ने उसको देखा होगा, एंजॉय किया होगा। तो उसमें भी मैंने ये बात आपको बताई थी, लेकिन कुछ नई बातें सामने आ रही हैं। 18 विधायक ऐसे हैं जो maish sisodiya से नाराज़ हैं। अब वो maish sisodiya अलग अपनी ज़मीन तलाश कर रहे हैं और ये लोग अलग से अपनी ज़मीन तलाश कर रहे हैं, प्लस आतिशी मार्लेना और सौरभ भारद्वाज, इन्होंने अपना अलग गुट बना लिया है। तो इस तरीके से पार्टी के अंदर काफ़ी ज़्यादा अनरेस्ट चल रहा है और ये भी बातें सामने में आ रही हैं, सुनने में आ रही हैं कि इन सब के पीछे दिमाग किसका चल रहा है। इन सब के पीछे दिमाग चल रहा है स्वाति मालीवाल का। आपको याद होगा तेरह तारीख को उनके साथ मारपीट होती है, जब arvind kejriwal को अंतरिम जमानत मिली हुई थी। तो उस समय तेरह मई को उनके साथ मारपीट होती है और विभव कुमार जेल भी चले गए हैं। लेकिन पूरी वो अपने मन की अब जो भड़ास है, जो बदला है, केजरीवाल से लेने के मूड में बैठी हुई हैं। कौन? स्वाति मालीवाल। तो स्वाति मालीवाल ने एक टेक दिया था कि अब maish sisodiya आ गए हैं, अब ये सरकार को लीड करेंगे। दूसरा बयान मैं उनका बताती हूँ, जिस समय उनके साथ मारपीट हुई थी, उन्होंने एक ट्वीट किया था कि अगर maish sisodiya होते तो उनके साथ ये सब नहीं होता। तो आप इन दोनों टेक को मिला करके देखिए, स्वाति मालीवाल कहीं ना कहीं maish sisodiya के प्रति अपने मन में एक सॉफ्ट कॉर्नर रखती हैं और वो ये सब maish sisodiya के ज़रिए करवा रही हैं पार्टी में।
और ये भी हो सकता है कि पार्टी में दो फाड़ हो जाए, एक पार्टी arvind kejriwal की रह जाए और एक पार्टी manishsisodia की रह जाए। manishsisodia वाली पार्टी में ऑब्वियसली स्वाति मालीवाल रहेंगी और फिर अगर स्वाति मालीवाल उधर रहेंगी तो इधर भारद्वाज, सौरभ भारद्वाज और आतिशी मार्लेना, उनका कोई काम नहीं होगा। तो इस तरीके की इंटरनल जो पॉलिटिक्स है वो चल रही है और इसे आप एक तरह से कोल्ड वार कह सकते हैं, क्योंकि अभी अभी दिखने में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। दिखाई तो वही दे रहा था जिस तरीके से Sanjay Singh को जिस दिन जमानत मिली थी, क्या ढोल नगाड़े बज रहे थे, क्या शोर शराबा मच रहा था और क्या लड्डू बांटे जा रहे थे। आपको याद होगा वो सीन कि किस तरीके से सौरभ भारद्वाज लड्डू पे लड्डू खाए जा रहे थे, लेकिन वो असलियत नहीं थी। असलियत ये है जो अब आप देख रहे हैं। बैक टू बैक मीटिंग्स कर रहे हैं manishsisodia, और उसमें उनके साथ ना तो आतिशी मार्लेना होती हैं, ना उनके साथ सौरभ होते हैं। वो अकेले उन इलाकों में जा रहे हैं जहां के विधायकों को उन्हें डाउन करना है। अब वो सब विधायक अंदर से बड़े परेशान हैं और सोच रहे हैं कि हमें कोई बुला ले अपनी पार्टी में तो हम वहाँ चले जाएं। अब आप ये सोचिए कि विधानसभा के चुनाव सिर पे हैं, कुछ ही महीने रह गए हैं, यानी कि फर्स्ट ऑफ 2025 में ये चुनाव होने हैं। उससे पहले अगर पार्टी में इस तरीके की टूट होगी तो उसका फ़ायदा किसे मिलेगा? और ये जो सिंघवी वाला खेल करवाया है, इसके पीछे भी rahul gandhi का हाथ है। rahul gandhi ये चाहते हैं कि Aam Adami party पूरी तरह से बिखर जाए, टूट जाए और फिर शायद से उनको वो पुराना बदला लेने का मौका मिल जाए। जब arvind kejriwal कहा करते थे कि आप sonia gandhi को एक बार ले जाइए, बिठाइए उनको, पूछताछ कीजिए, तब वो सब कुछ बता देंगी। यानी कि वो कांग्रेस को भ्रष्ट बताते थे। अब भ्रष्ट कौन है ये आप सब जानते हैं, लेकिन खुद क्या निकले, खुद तो भ्रष्ट से भी ऊपर जो एक नाम होता है वो उनको दिया जाना चाहिए, arvind kejriwal को। वैसे वो कहते हैं अपने आप को मैं दुनिया का सबसे कट्टर ईमानदार हूँ, लेकिन उनकी ईमानदारी देखिए ना, आज जेल की सलाखों के पीछे है। और, और एक बात, manishsisodia एंड केजरीवाल, केजरीवाल अंदर है, manishsisodia बाहर है। manishsisodia को बाहर निकालना होता तो फिर उस समय चुनाव के समय क्यों नहीं निकाला गया? क्यों नहीं उन्हें जमानत के लिए अभिषेक मनु सिंघवी ने इतने प्रयास किए? क्यों अब इस समय, इस समय manishsisodia को जमानत होती है? तो ये सब चीज़ें बताती हैं कि कहाँ से क्या-क्या खेल चल रहे हैं।
तो दोस्तों, आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ आप चैनल को subscribe कर लीजिए एंड इस वीडियो को आपने किस तरीके से लिया है आप इस पर comment ज़रूर कीजिएगा। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।